अरहर की दाल प्रोटीन का सबसे बड़ा स्रोत माना जाता है। हम सभी मनुष्यों के लिए और साथ साथ हमारे पशुधन के लिए भी अरहर किसी न किसी रूप में जीवन यापन का एक स्रोत मानी जाती है। अगर हम किसानों की बात करें तो अरहर की अच्छी कीमत मिलती है, किसान उसको बेचकर अपनी आय को बढ़ा सकते हैं, उसमें इजाफा कर सकते हैं। अरहर के इस खेत में फलियों से लदे हुए इन पेड़ों को देखकर ही शायद सहकारिता मंत्री अमित शाह ने देश को ये भरोसा दिलाया होगा कि अरहर के उत्पादन के मामले में भारत अगले चार साल में आत्मनिर्भर बन जाएगा। देश के किसानों को भी केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने ये भरोसा दिलाया कि 2027 के आखिर तक हम अरहर की दालों के उत्पादन के मामले में न केवल आत्मनिर्भर हो जाएंगे, बल्कि इस देश को 2028 साल में प्रवेश करते करते एक किलोग्राम दाल भी किसी भी देश से आयात नहीं करनी पड़ेगी। ये भरोसा उन्होंने शायद इस तरह के लकदक लदे पेड़ों को देखकर ही जताया होगा। लेकिन हम इस बात को स्पष्ट करना चाहते हैं कि देश में सिर्फ पाँच या छः राज्य जिनका जिक्र अरहर के उत्पादन के मामले में किया जाता है, जिसमें आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तेलंगाना, गुजरात और महाराष्ट्र को शामिल करते हैं। झारखंड भी उसमें एक बड़ा उत्पादक राज्य है। लेकिन हमारे देश की अगर हम पारंपरिक कृषि की बात करें तो कोई भी ऐसा राज्य नहीं है दक्षिण से लेकर उत्तर तक जहां किसान परंपरागत तौर पर अरहर या अन्य दालें ना उपजाते हों। दलहन के मामले में जिस तरह से केंद्रीय गृह मंत्री ने देश को भरोसा दिलाया है कि हम आत्मनिर्भर बनेंगे, उसके पहले ही ये समझ लेना होगा कि आखिर इस स्थिति में हम क्यों पहुँचे जबकि देश को दालों का आयात करना पड़ रहा है। अगर हम याद करें तो कुछ समय पहले, चंद साल पहले ही मोदी सरकार ने देश को भरोसा दिलाया था कि तिलहन के मामले में भी देश आत्मनिर्भर होगा। 2020 आते आते ये विश्वास बढ़ा और किसानों ने सरकार के विश्वास की कसौटी पर खुद को खरा उतारते हुए पूरी तरीके से दाल का जो उत्पादन का लक्ष्य था उसे प्राप्त किया और सरकार की झोली में पूरी तरह से दाल और तिलहन की सारी फसलों को, ख़ास तौर से अगर हम सरसों की बात करें तो उसको तिलहन में भी शामिल करते हुए किसानों ने भरपूर उत्पादन दिया। लेकिन 2020 के बाद किसानों को सरसों का कीमत, जो एमएसपी की कीमत है, उसके आधार पर ना तो बाज़ार में मिली ना सरकार ने दी। आलम यह हुआ कि 2023 आते आते उत्पादन घटा, सरसों के मामले में हमारा रकबा भी घटा, जो उत्पादन को लेकर किसान जिसकी बुआई करते हैं उसमें भी कमी आई। यही स्थिति थोड़ी थोड़ी बहुत अगर हम आंकड़ों के आधार पर बात करें तो यही स्थिति लगभग दलहन के मामले में भी है। हमारे यहाँ पारंपरिक तौर पर दालें जो कि हमारे भोजन की थाली का एक मुख्य हिस्सा होती हैं, जिसमें पांच दालें मुख्य रूप से शामिल हैं, जिसमें मूंग है, उड़द है, जिसमें चना है, सर और अरहर है। ये इन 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 दालों की उपयोगिता पूरे देश में किसी न किसी रूप में रहती है और किसान इसको अपनी ज़रूरत के साथ साथ अपने दूसरों की ज़रूरतों को भी पूरा करने के लिए थोड़ी बहुत मात्रा में ही भले उगाते हों, लेकिन उगाते ज़रूर थे। सरकार का ये मानना है कि दलहन और तिलहन के मामले में जो आत्मनिर्भरता में कमी आई है, उसकी एक मुख्य वजह रही है कि पिछली सरकारों के दौर में किसानों को प्रोत्साहन देने के लिए जिस एमएसपी और बाजार भाव की ज़रूरत होती है वो किसानों को नहीं मिली, इसलिए इसका रकबा घटता गया, उत्पादन घटता गया। और मोदी सरकार ये दावा करती है कि दलहन के मामले में अगर अरहर की बात की जाए तो गृह मंत्री और सहकारिता मंत्री अमित शाह ने आंकड़ों के हवाले से ये बताया कि 2014 में जब मोदी सरकार वजूद में आई थी तब अरहर का एमएसपी तैंतालीस सौ पचास रुपये, चार हज़ार तीन सौ पचास रुपये हुआ करता था और आज 2024 में जब हम अरहर की बात कर रहे हैं तो इसका एमएसपी सात हज़ार रुपये प्रति क्विंटल पहुंच चुका है। सरकार ने पैंसठ फीसदी तक अरहर की एमएसपी में इजाफा करने का जो दावा किया है, उसके आधार पर सरकार पूरे आत्मविश्वास के साथ ये कह रही है कि 2027 के आखिर तक दलहन के मामले में देश को आत्मनिर्भर बना दिया जाएगा। लेकिन इसके साथ साथ मूंग और चना के मामले में सरकार ने दावा किया है कि हमारा देश आत्मनिर्भर हो चुका है। अब बारी है उड़द की और मसूर की और इसके साथ साथ अरहर की। इसके लिए एक ई समृद्धि पोर्टल जो लॉन्च किया गया है, उसमें किसानों को ये सहूलियत दी गई है कि वे अपना पंजीकरण कराएं और एमएसपी या बाज़ार भाव से जो भी कीमत ज़्यादा किसानों को मिल रही होगी उस पर किसान अपना पंजीकरण कराकर ई समृद्धि पोर्टल के माध्यम से अपनी दालों को बेच सकेंगे। यानी किसानों की जेब में पैसा जाएगा, पैसा जाने के साथ साथ किसानों की आय बढ़ेगी। और जिस तरह से अरहर की कीमत में सरकार का दावा है कि पैंसठ फीसदी एमएसपी में जो इजाफा किया गया है, लगभग वही स्थिति मूंग और चना के मामले में भी रही है। अन्य दालों के मामले में सरकार भरोसा दिला रही है कि अगले कुछ सालों में एमएसपी को दोगुने से ज़्यादा कर दिया जाएगा। लेकिन यहाँ बात सिर्फ कीमत की नहीं है, सरकार को ज़मीनी हकीकत को समझना होगा। हम इस समय बुंदेलखंड के झांसी क्षेत्र में हैं। उत्तर प्रदेश में भी योगी सरकार ने इसी तरह से यूपी को दलहन और तिलहन के मामले में आत्मनिर्भर बनाने की बात 2017 में की थी। आज जब हम इस बात की ज़मीनी हकीकत को तलाशते हैं कि जो बुंदेलखंड इलाका जहां बांदा और हमीरपुर और महोबा ज़िले दाल के मामले में, अरहर की दाल के मामले में सबसे मशहूर हैं और यहाँ की जो मिट्टी है, यहाँ की जो आबो हवा है, वो दालों की उपज के लिए सबसे मुफीद मानी जाती है और किसान पूरे शौक़ और सवाब के साथ इसको उत्पादन इसका करते भी हैं। लेकिन पिछले कुछ सालों में जिस तरह से अन्ना प्रथा, जिसे कुप्रथा कहा जाता है, उसने अपने पैर पसारे, आवारा जानवर, जंगली पशुओं ने किसानों की फसलों को नष्ट करना शुरू किया, तब कहीं जाकर किसान हतोत्साहित हुए और उनकी मेहनत का जब वाजिब दाम उनको बाज़ार में नहीं मिला, तब किसानों ने दलहन के उत्पादन से अपना मोह भंग कर दिया। सिर्फ कीमत इसकी एक वजह नहीं है, किसान की मेहनत को अंजाम तक पहुंचाने के लिए जो भी सुरक्षा के इंतज़ाम करने होते हैं, फसल सुरक्षा को लेकर, क्रॉप सिक्योरिटी को लेकर सरकार जो दावे कर रही है वे अभी तक ज़मीन पर नहीं उतर पाए हैं। एक बात और आपको बताते चलें कि जो दलहन की फसलें हैं या तिलहन की फसलें हैं, जो भी गोवंश या आवारा पशु हैं, उनके आहार का सबसे रुचिकर साधन होता है। पशुओं के लिए भी इसको खाना, इसका भोजन करना सबसे रुचिकर माना जाता है। इसीलिए शुरू में ही जैसा कि मैंने कहा कि दलहन और तिलहन की जो ज़रूरत हमारे शरीर के लिए है, पोषण के लिहाज से प्रोटीन की उपलब्धता को देखते हुए, वही ज़रूरत पशुओं को भी है। इसलिए पशु खेत में जाकर जब उनको इनकी लहलहाती फसलें दिखाई देती हैं तो वे अपने साल भर की प्रोटीन की कमी को इन खेतों से पूरा कर लेना चाहते हैं और वे अनजाने में ही या जाने में इन ये जो फसलें हैं इनको जाकर ख़त्म करते हैं, नष्ट करते हैं। जिसे किसान फसल को नष्ट करना कहते हैं, वह दरअसल पशु अपने पोषण की पूर्ति करते हैं। लेकिन सरकार जब तक इस इस हकीकत को नहीं समझेगी तब तक उत्पादन के लिए किसानों को प्रोत्साहित नहीं किया जा सकेगा। सिर्फ एमएसपी की बात नहीं है, सरकार एमएसपी बढ़ा सकती है, लेकिन किसान किसान के लिए दलहन और तिलहन का उत्पादन करने के लिए जो ज़रूरी संसाधन है, जो माहौल है, जो जो भी उसकी ज़रूरतें होती हैं, जब तक उनको पूरा नहीं किया जा सके किया किया जाएगा तब तक दलहन या तिलहन में आत्मनिर्भरता की बात बेमानी इसलिए होगी कि किसान दिल से इन ये सब फसलों को नहीं उगा पाएंगे। अगर हम बात करें तो जिस तरह से सौ साल पहले मुंशी प्रेमचंद ने आ, अपनी कहानी पूस की रात में किसान की इस व्यथा को रेखांकित किया था कि किस तरह ठंड की सर्द रातों में किसान पूरी रात जागकर अपनी उपज की रक्षा करते हैं, वही किसान जब उसकी बाज़ार में कीमत नहीं मिलती है तो हतोत्साहित होना लाजमी है। ऐसे में सरकार को इन सभी ये जो ज़मीनी हकीकतें हैं इनको समझते हुए ही अपनी नीतियाँ बनानी होंगी। सिर्फ एमएसपी देने से काम नहीं चलेगा। आत्मनिर्भरता के लिए किसान को उसके अंदर एक ऐसा जज्बा पैदा करना होगा, चाहे वो फसल सुरक्षा के लिए हो या बाज़ार से मिलने वाली कीमत के लिए हो। इन दोनों ही बातों को ध्यान में रखकर जब तक सरकार आगे नहीं बढ़ेगी, किसान से बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं की जा सकती है, क्योंकि यूपी और मध्य प्रदेश के इलाके जहां दालें खूब होती थीं, आज किसानों ने इनको सिर्फ इसी वजह से करना छोड़ दिया है, इनका उत्पादन और उपज लेना इसीलिए बंद कर दिया है क्योंकि उसकी सुरक्षा किसानों के अब बस की बात नहीं रही। जानवरों का जिस तरह से प्रकोप है, जंगली जानवर हों या जंगली सुअर हों, नील गाय हो या कि गाँव में छूटे हुए आवारा पशु हों, ये सभी किसान की फसलों को रातों रात चौपट कर देते हैं और किसान सिर्फ और सिर्फ मजबूर बनकर अपने खेती को, अपनी फसल को चौपट होते हुए देखने के लिए ही अभिशप्त रहता है। ऐसे में सिर्फ बाज़ार पर जाकर किसान को ये कहना कि उसको उसकी उपज का वाजिब दाम मिल जाएगा, सरकार ये भरोसा नहीं दिला सकती है कि दलहन और तिलहन के मामले में देश आत्मनिर्भर बन जाएगा। इसके लिए सरकार को ज़मीनी हकीकत को समझते हुए सुरक्षा के जो इंतज़ाम हैं, चाहे वो सोलर फेंसिंग की बात आज योगी सरकार कर रही हो, इसी तरीके से सभी राज्यों में किसानों को उनकी उपज के लिए सबसे ज़्यादा सुरक्षा मुहैया कराना, उपज की सुरक्षा मुहैया कराना सरकार की पहली और प्राथमिक जिम्मेदारी होगी। बाज़ार अपने आप किसान के पास तक पहुंच जाएगा। उपज देने में किसान कहीं भी किसी तरह से पीछे नहीं हटता है, ये इतिहास अब तक का गवाह है। kisan tak के लिए झांसी से निर्मल यादव।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दें।